तो यहाँ पे प्यारे बच्चों आज हम देखेंगे कि आपका यूपी बोर्ड एग्जाम की कॉपी कैसे लिखेंगे, क्योंकि जब आप लोग यूपी बोर्ड एग्जाम देने के लिए आते हैं क्लास टेंथ और ट्वेल्थ वाले, तो उनके मन में विचार होता है कि आखिरकार यूपी बोर्ड एग्जाम की कॉपी कैसे रहने वाली है। तो कुछ इस प्रकार से होने वाली है और आपका हर एक डाउट क्लियर करेंगे। सबसे बेहतरीन तरीका इसमें बताएंगे कि बोर्ड एग्जाम 2022 के लिए, यूपी बोर्ड एग्जाम 2022 के लिए क्लासेस आपको कल से लगातार वीडियो मिलना स्टार्ट हो जाएंगी। अभी तक आपके लिए शेड्यूल किया जा रहा है तो किस प्रकार से आपको क्लास उपलब्ध कराया जाए ताकि आप अच्छा खासा परफॉर्मेंस यूपी बोर्ड एग्जाम में करें। तो क्लास टेंथ और ट्वेल्थ वालों के लिए स्पेशल क्लासेस मैं आपको मुहैया कराने वाला हूं। सो चैनल से जुड़े रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए और जिस चीज़ की आपकी डिमांड है आप कमेंट कीजिए, उसको मैं आपको ज़रूर दूंगा, ठीक है ना। तो सबसे पहले आपकी दिक्कत होती है, जो प्रॉब्लम क्रिएट कहाँ होती है जानते हैं, अनुक्रमांक के अंदर। अगर अनुक्रमांक गलत किए तो जाहिर सी बात है आप तुरंत फेल हो जाएंगे, फेल हो जाएंगे, क्योंकि जब अनुक्रमांक ही नहीं सही रहेगा तो आपका पास होने की चांस बिल्कुल भी नहीं है। क्योंकि जो एग्जामिनर होगा, जो कॉपी जांचने वाला होता है, वो आपका इसी से तो आपका नंबर चढ़ाता है। तो अंकों में और शब्दों में, इन दोनों चीजों को आपको अच्छे से पढ़कर आपका जो अनुक्रमांक होने वाला है उसको भरना है। फिर जो संकेतांक है, जो आपका पेपर पर संकेतांक है, सबसे अच्छे से उसको यहाँ पे फिल करना है। संकेतांक को अच्छे से लिखना है, क्योंकि संकेतांक में अगर दिक्कत करेंगे, क्योंकि जब आपको कॉपी जचती है तो कोड होता है और उसी कोड के आधार पर ही आपको नंबर मिलता है, कॉपी जचती है आपकी। और विषय, तो इन सब बातों का विशेष ध्यान देंगे। बाकी इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ये आपकी जो तीन चीज़ है वो आपकी क्लियर होनी चाहिए। और आप गलती कहाँ करते हैं, गलती ये करते हैं कि आप पेन कोई भी यूज कर लेते नहीं, लेकिन हमेशा आपको कोई भी पेन यूज नहीं करनी, दो ही पेन यूज करनी है। एक आपको काली यूज करनी है, कौन सी काली बोले तो ब्लैक, और दूसरी ब्लू यानी कि नीला। बस दो ही आपको पेन यूज करना है और कुछ भी आपको यूज करने की जरूरत नहीं है। दूसरी चीज, आप बार बार गलती करके, बार बार गलती करके काट पीट ना करें। काट पीट का मतलब जानते हैं ना, काट छाट करने लगते हैं, अच्छा यहाँ पे हो गया तो कट कर देंगे, फिर नीचे से लिखना है स्टार्ट कर देंगे। तो ये आपको गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है, जो चीज लिखना है एकदम अच्छे से लिखना है। तीसरी, सबसे ज्यादा हैंड राइटिंग, जो आपकी हैंड राइटिंग होनी चाहिए वो सबसे बेहतरीन होनी चाहिए और अच्छे से आपको उसकी जो आपको रहता है कॉपी है, उस पर आपको प्रैक्टिस कर लेनी है आपको यूपी बोर्ड एग्जाम में कॉपी लिखने से पहले। चौथी चौथी आपको जितने भी आपके सब्जेक्ट हैं, जो भी आपकी सब्जेक्ट है, उसको आपको अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि जब आप अच्छे से पढ़े रहेंगे तो आप अच्छे से करके आएंगे। तो यही चार यहाँ पे आपको फॉलो करना है और तीन यहाँ पे। ये गलती आप नहीं करेंगे यूपी बोर्ड एग्जाम को कॉपी को लिखते समय। अगर इतना ध्यान दिए तो आप हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आपको 95 परसेंट लाने से कोई रोक नहीं सकता, क्योंकि यही मिस्टेक करते हैं। अब यहाँ पे ये नहीं बोलेंगे ऐसा वैसा कुछ भी नहीं है, बस तीन चीज है, सिंपल सा है, और बाकी पेन के ऊपर कहीं पर भी आपको कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। बस इतना चीज फॉलो कीजिए और देखिए यूपी बोर्ड में सबसे अच्छा नंबर आएगा। और ऐसी वीडियो चाहे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। ओके दोस्तों, thank you, जय हिंद।